मोदी जी के परिवार में लुटेरे हैं, भ्रष्टाचारी हैं, जितने भी लोग हैं नीच किस्म के, आपको मोदी जी के परिवार में देखने को मिल ही जाएंगे। आप देख लीजिए, एक लिस्ट में आप लोगों को सुना देता हूं। अजित पवार, जिन पे सत्तर हजार करोड़ का घोटाला का आरोप लगा था, वो मोदी जी के परिवार में है। मोदी के परिवार में आपको तरह तरह के लोग मिल जाएंगे, समझे। राम रहीम मिलेंगे, अंबानी मिलेंगे, बृजभूषण सिंह मिलेंगे, बीएचयू के बलात्कारी मिलेंगे। मतलब एक बात तो तय है कि आज तक के वैश्विक पटल पे पहले प्रधानमंत्री हैं जिनका सबसे ज्यादा बलात्कारियों के साथ फोटो हो गया है, समझे। मतलब एक बात साफ है कि हिसाब देने में मोदी जी की फट जाती है। नमस्कार, प्रणाम, जोहार। मैं प्रताप कुमार उज्जवल। आज के थंबनेल से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि आज के चर्चा का विषय क्या है। और साथ ही आप लोगों के लिए एक बड़ी खबर है कि जब से लालू यादव का बयान सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, तब से आधार सुधार केंद्रों पे लोगों की संख्या बढ़ गई है और उनमें से 90 परसेंट लोग जो हैं अपने पिताजी का यानी कि अपने बाप का नाम चेंज करवा रहे हैं, समझे। और चेंज करवा करके ना एक ही नाम रखवा रहे हैं। तो इस बात पे मैं ज़्यादा टिप्पणी नहीं करूंगा। मैं आप लोगों को एक बात याद दिला देना चाहता हूं कि किसी महापुरुष ने आज से कई साल पहले ही कह दिया था कि कुछ दिन बाद कुछ लोग ये भी कहेंगे कि पता नहीं उनका जन्म पहले कब हो गया था, लेकिन उनका बाप जो है उनको 2014 के बाद मिला है, समझे। तो जिन लोगों ने लालू यादव के पूरे बयान को सुना था वे आधार सुधार केंद्र पे चले गए, और जिन लोगों ने उनके आधे अधूरे बयान को सुना यानी परिवार तक ही सीमित रह गए, उन्होंने अपने ट्विटर यानी कि वर्तमान एक्स पे अपने प्रोफाइल नेम के आगे मोदी का परिवार लगा दिया है, और फेसबुक अकाउंट पे भी, समझे ना। और साथ ही आज का जो चर्चा का टॉपिक भी यही है कि मोदी जी का परिवार कौन है, समझे। हर बार जब कभी हमला होता है मोदी जी पे, जब मोदी जी देखते हैं कि हार होने लगा है तो वो आम आदमी को अपना परिवार बना लेते हैं, लेकिन उससे पहले जब संसद भवन में बैठते हैं, जब निर्णय लेते हैं, तो उस समय आम आदमी कहीं नजर नहीं आता उनके परिवार में, समझे। सिर्फ ब्यूरोक्रेट, सिर्फ बलात्कारी, सिर्फ भ्रष्टाचारी, यही सारे लोग उनके परिवार में शामिल रहते हैं उस समय। अभी फिलहाल जो जामनगर एयरपोर्ट का मसला है, आप देख लीजिए कि अंबानी के बेटे के शादी के लिए एक डिफेंस एयरपोर्ट को, जो सुरक्षा एयरपोर्ट है, जिसपे सैन्य कार्रवाई होती है, जिसपे सैनिकों का कुनबा रहता है, उस एयरपोर्ट को क्या किया गया है, तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट 10 दिन के लिए कर दिया गया है।
समझे? अब आम आदमी के लिए क्या किया जा रहा है वो भी देख लीजिए कि किसान और जवानों को आमने सामने कर दिया गया है लड़ने के लिए। शंभू बॉर्डर की स्थिति को देख लीजिए आप, समझे? वहीं आप राम रहीम को देख लीजिए, उनके परिवार का एक और सदस्य राम रहीम बेचारे 2022 से लेकर के 2024 तक 220-25 दिन का पैरोल उन्हें मिला है दो सालों में। जो आम जो कामगार हैं, जो नौकरी करने वाले लोग हैं, उनकी भी छुट्टी लगभग दो साल में 200 दिन नहीं होती है, समझे? तो उनको 220-25 दिन का पेरोल मिला है दो सालों में। तो आपका अंबानी जी उनके परिवार में हैं, उनके परिवार में राम रहीम हैं, उनके परिवार में बलात्कारी हैं। बीएचयू के तीनों बलात्कारी को आप अच्छे तरीके से जानते होंगे। बीएचयू के वो तीनों बलात्कारी जिन्होंने अपने बंदूक के नोक पर एक लड़की का सामूहिक बलात्कार किया था, वे लगभग एक डेढ़ महीने तक खुलेआम घूमते रहे और उनका कुछ नहीं हुआ, समझे? बाद में उनकी शिनाख्त हुई, पकड़े गए, लेकिन आज तक उनके घर पे बुलडोजर चलाने का हिम्मत योगी बाबा नहीं कर सके, क्योंकि उन लोगों का फोटो जो है ना मोदी जी के साथ है ना, समझे? bjp के नेता थे वो लोग और मुसलमान नहीं थे, भूल जाइएगा, वो तीनों बलात्कारी हिंदू ही थे, ठीक है? इस बात को मैं जोर देकर कह रहा हूं, ठीक? मुसलमान रहते तो, तो भैया वो गोदी मीडिया तो है ही, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, समझे? लेकिन वो हिंदू ही थे। तो आपके पास बलात्कारी, मोदी जी के परिवार में बलात्कारी, मोदी जी के परिवार में ब्यूरोक्रेट्स, मोदी जी के परिवार में भ्रष्टाचारी, मोदी जी के परिवार में लुटेरे। आप ललित मोदी की बात कर लीजिए, आपके जो वन नेशन वन इलेक्शन के जो पॉलिसी बनाने वाले लोग थे उनमें से कौन-कौन थे मैं आपको बता देता हूं, ठीक है? और उनमें से एक महाशय जो है हरीश साल्वे, हरीश साल्वे के बारे में आप लोग देख लीजिएगा। हरीश साल्वे के तीसरी शादी में ललित मोदी जी आते हैं और उन पे कोई कार्रवाई नहीं की जाती है, समझे? मतलब जो लोग राम को लाए वो ललित मोदी को भारत नहीं ला पाए, जो लोग राम को लाए वो लोग विजय माल्या को भारत नहीं ला पाए। और आप अच्छे तरीके से डाटा को देखिए, समझे? डाटा को देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि लगभग 30-32 लोग हैं भागने वाले फ्रॉड करके, उनमें से आधे से अधिक गुजरात से हैं।
यानी कि आपको पूरा जो मसला है वो समझ में आ जाना चाहिए कि किसके साथ उनका उठना बैठना है, किसके साथ रहा है पहले। और जब मुख्यमंत्री थे तो बेचारे नहीं भाग पाए, प्रधानमंत्री बने तो बेचारे भाग गए। चलिए, अपना आदमी बना हुआ है तो क्या दिक्कत है। तो उनके परिवार में ऐसे लोग ही हैं सर। उनके परिवार में लोकतंत्र की हत्या करने वाले लोग जो हैं, मतलब अनिल मसीह, उनके परिवार में बलात्कारी हैं और मोदी जी के परिवार में लुटेरे हैं, भ्रष्टाचारी हैं, जितने भी लोग हैं नीच किस्म के, आपको मोदी जी के परिवार में देखने को मिल ही जाएंगे। आप देख लीजिए, एक लिस्ट में आप लोगों को सुना देता हूं। अजित पवार, जिन पे सत्तर हजार करोड़ का घोटाला का आरोप लगा था, वो मोदी जी के परिवार में है। एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र सीएम है अभी, उन पे भी आरोप था घोटाले का, वो अभी मोदी जी के परिवार में है। ठीक है, हेमंत विश्व शर्मा, मुकुल रॉय, जगन भुजबल, हसन मुफलिस, प्रफुल्ल पटेल, शुभेंदु अधिकारी, छगन भुजबल, ये नामी गिनामी लोग जो भ्रष्टाचारी हैं वो bjp के मतलब यानी कि मोदी जी के परिवार में है, समझे। तो मोदी जी का परिवार तो बहुत बड़ा है भैया, समझे। और वो फूल फल भी रहा है, भले आम आदमी बर्बाद हो रहा है, आम आदमी लूट रहा है, लेकिन मोदी जी का परिवार तो फूल फल रहा है, समझे। लेकिन एक कैंपियन, एक सोशल मीडिया कैंपेन चलाया जाएगा और आपसे लिखवाया जाएगा कि आप अपने सोशल मीडिया हैंडल जो प्रोफाइल है उसके नाम के आगे मोदी जी का परिवार लिख दीजिए, समझे। और ये चुनाव के समय होगा, जब उन पे हमला होगा तब होगा, जब उन पे कोई आफत आएगा तब आपको परिवार बनाया जाएगा। बाकी बात परिवार उनका जो है फला फूला है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं उनके लिए, समझे। वहाँ पे अंबानी जी हैं, वहाँ पे अडानी जी हैं। एक इलेक्टोरल बॉन्ड का हिसाब देने में मोदी जी की फट जाती है। अरे भैया मोदी जी अब गलत मत समझ लीजिए, हिसाब की डायरी में बोल रहा हूँ। आप देख लीजिए, छः तारीख टाइम दिया गया था एसबीआई को और वो तीस जून का टाइम मांग रहा है क्योंकि चुनाव हो जाना चाहिए। आप अच्छे तरीके से जान लीजिए कि दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भी यही इसी तरह का मामला हुआ था। दो साल पुराना, मतलब दो हज़ार सत्रह से लेकर उन्नीस तक का बेरोजगारी डाटा जो था वो जारी नहीं किया गया था। दो हज़ार सत्रह से लेकर के उन्नीस तक का जो महंगाई डाटा था वो जारी नहीं किया गया था, समझे। मतलब आंकड़े छुपाए गए, चुनाव हुआ उसके दो महीने के बाद तुरंत आंकड़े रिलीज कर दिए गए। क्यों पता है? क्योंकि आंकड़ों से बहुत कुछ होता है। मोदी जी भ्रष्टाचारी नहीं है, भ्रष्टाचारी कहाँ कह सकते हैं उनको? वो सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार बेचारे देख करके दूर से चुप रहते हैं, समझे।
क्योंकि आप देख लीजिए रेलवे विभाग में रेलवे स्टेशनों पर मोदी जी का सेल्फी पॉइंट बनाया जा रहा था, जिसमें आरटीआई के द्वारा, आरटीआई एक्टिविस्टों के द्वारा एक जवाब मांगा गया कितना खर्चा आ रहा है। एक अधिकारी ने उसका जवाब दिया और उस अधिकारी का जो है तबादला कर दिया गया, समझे। कैग जिसके रिपोर्ट पे पहले सरकार बनती थी, बिगड़ती थी, गिर जाती थी, वो कैग को पंगु बना दिया गया है, आरटीआई को पंगु बना दिया गया है। आप देखिए ना, आपदा को भी अवसर में बदला जा रहा है। मोदी का परिवार बीएचयू के तीन बलात्कारी हैं। मोदी के परिवार में आपको तरह तरह के लोग मिल जाएंगे, समझे। राम रहीम मिलेंगे, अंबानी मिलेंगे, बृजभूषण सिंह मिलेंगे, बीएचयू के बलात्कारी मिलेंगे। मतलब एक बात तो तय है कि आज तक के वैश्विक पटल पे पहले प्रधानमंत्री हैं जिनका सबसे ज्यादा बलात्कारियों के साथ फोटो हो गया है, समझे। मतलब वर्ल्ड के ये पहले प्राइम मिनिस्टर हैं प्रधानमंत्री मोदी जी कि उनका जो है फोटो वो बलात्कारियों के साथ, सबसे ज़्यादा बलात्कारियों के साथ है, समझे। ऐसे कोई भी प्रधानमंत्री आज तक नहीं हुए जिनका इतने बलात्कारियों के साथ फोटो है। तो ये भी नाम का ही बात है भैया, Guinness book of world record में इनका नाम आना चाहिए मोदी जी का, कि इनका फोटो जो है सबसे ज़्यादा बलात्कारियों के साथ फोटो खिंचवाने वाले प्रधानमंत्री अगर कोई हैं तो वो आपके NarendraModi जी हैं, समझे। तो मोदी जी का कहना ही क्या है, उनका तो कहानी ही निराला है। मतलब इस ग्रह के तो हैं ही नहीं भैया, वो तो दूसरे ग्रह से आए हैं, अवतार हैं, समझे। लेकिन अवतार के बारे में आप लोगों को बता दूं कि अगर मोदी जी अवतार हैं कुछ नहीं करके भी, तो आप इतना बात अवश्य जान लीजिए कि भले घोटालों का आरोप लालू यादव पे सिद्ध हो गया हो, लेकिन कुछ तबकों के लिए, ओबीसी के लिए, पिछड़ी जातियों के लिए वही अवतार हैं। क्योंकि झारखंड, बिहार से लेकर के उत्तर प्रदेश तक में सीना तान करके चलने का जो सामर्थ्य है पिछड़ी जातियों में, वो किसी ने अगर दिया है तो लालू यादव है, समझे। आज आपको धर्म के नाम पे बरगलाया तो जरूर जा रहा है, आपके बेटे जो हैं वो धर्म का झंडा लेकर के आगे रहें, और जो नेताओं के बेटे हैं, जो अमित शाह के बेटे हैं, वो कहाँ रहेंगे? बीसीसीआई के चेयरमैन में, चेयरमैन ही करेंगे, समझे। जिनको दो अक्षर बोलने का अकल नहीं है, दो अक्षर भी बोलते हैं ना तो हमारे गांव का जो अनपढ़ आदमी है ना, उससे वो भी उससे अच्छा बोल देगा, समझे। मतलब समझिए कि कितना अनपढ़ आदमी को बनाया गया है जो दो अक्षर देख करके भी नहीं बोल सकता है अच्छे तरीके से, समझे। ऐसे आदमी को बीसीसीआई का चेयरमैन बना दिया गया है। तो इसके आगे क्या कहना है परिवार के बारे में? मोदी जी का परिवार फूल फल रहा है और आम आदमी बर्बाद हो रहा है, ठीक है। तो मोदी जी के परिवार को अगर फुलाना है, फैलाना है तो 2024 में फिर से उनको वोट दीजिए, समझे।
कोई दिक्कत नहीं है। बर्बादी का मंजर जो है अगर देखना है तो फिर से कोई दिक्कत नहीं है, आप दीजिए, आप आज़ाद हैं। और मोदी जी के लिए सिर्फ मेरे मन में, मेरे जहन में एक ही कविता आती है, जो डलहौजी न कर पाया वो ये हुक्काम कर देंगे, कमीशन दो तो पूरे हिंदुस्तान को नीलाम कर देंगे। ये वंदे मातरम का गीत गाते हैं सुबह उठकर, मगर बाजार में चीज़ों का दुगना दाम कर देंगे, कमीशन दो तो हिंदुस्तान को नीलाम कर देंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और मोदी जी का परिवार तो धन्य है ही भैया।